हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं कि इस बार से BHU BA का क्या सिलेबस होने वाला है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि इस बार से एनटीए एग्ज़ाम कंडक्ट कराने जा रहा है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। ठीक है, तो आप लोगों की ही क्वेरीज थी कि सर इस बार से क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं और क्या हुए हैं, जो हुए हैं उसको बताइए। तो इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको सारी जानकारी मिल पाएगी। चलिए शुरू करते हैं। हम लोग डिस्कस करेंगे BHU BA के आर्ट्स एंड सोशल का जो कॉमन एंट्रेंस पेपर होता है उसके बारे में। पहले आप लोग जानेंगे कि आपके पेपर का ड्यूरेशन जो होता है 120 मिनट, मतलब दो घंटे का। दो घंटे आपको समय दिया जाएगा, जो कि पहले भी दिया जाता रहा है। इसमें 120 क्वेश्चंस होंगे, टोटल क्वेश्चंस, इसका आप लोग ध्यान देंगे। 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, MCQs type के क्वेश्चंस होंगे और आपका फुल मार्क्स जो होगा वो 480 होगा। पहले 360 हुआ करता था, इस पे आप लोग ध्यान देंगे। इसका मतलब क्या है कि जैसे आपको मैं यहाँ दिखाता हूँ स्क्रॉल करके कि अब आपका one question is equal to four marks होगा और एक क्वेश्चन गलत होने पे, मतलब माइनस मार्किंग जो होगी वो माइनस वन की होगी, तो इसका आप लोग ध्यान रखेंगे। एक क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में और आ सकता है जो स्टूडेंट्स पहली बार जुड़े हैं कि बीए आर्ट सोशल में क्या अंतर है, क्या डिफरेंस, तो सब्जेक्ट के डिफरेंसेज आते हैं बस। उसकी वीडियो जो है डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगी, अगर आप लोग जानना चाहें तो वहाँ से जान सकते हैं। चलिए हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं कि पेपर पैटर्न क्या होगा। पेपर पैटर्न को हम चार पोर्शन में डिवाइड करके देखते हैं। पहला पोर्शन जो है वो है जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर का, जी जिसको आप जी के जी एस और करंट अफेयर के नाम से भी कह सकते हैं, जिसमें आपको 60 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसका आप सभी लोग ध्यान देंगे कि 240 मार्क्स का एक ही पोर्शन हो जाता है और काफ़ी भारी भरकम पोर्शन है। जब बीएचयू एग्ज़ाम कराता था तो इसको 30-30 कोशिश करता था 30-30 डिवाइड करने की, लेकिन एनटीए करा रहा है तो अभी ये नहीं कहा जा सकता है कि ये एग्जैक्ट 30-30 ही हो सकता है, 40 35 25 का रेशियो हो या 40-20 का रेशियो हो, कुछ भी रेशियो हो सकता है। तो इस पे आप लोग ज़्यादा फोकस करेंगे, स्कोरिंग भी होता है। उसके बाद बात आती है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, जिसमें आपको यहाँ पे कुछ मैथ्स से रिलेटेड क्वेश्चंस मिलेंगे और वो किसके बेस्ड पे होंगे, यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ये सारा कुछ आपके टेन प्लस टू लेवल के ही बेस्ड पे पूछा जाता है। थर्ड पोर्शन आप देख लीजिए। थर्ड पोर्शन में जो रीजनिंग का पोर्शन होता है, जिसमें भी, इसमें भी 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और रीजनिंग आप सभी लोग जानते हैं, उसको बताने की ज़रूरत नहीं है। अब आता है इंपॉर्टेंट बात आ, लास्ट पोर्शन की। जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं हिंदी और इंग्लिश ये ग्रामर पोर्शन है, इसको लैंग्वेज पोर्शन कहिए, ग्रामर पोर्शन कहिए, बात एक ही है। क्वेश्चंस आपके मैक्सिमम ग्रामर से आते हैं। इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों होता है, लेकिन आपको सिर्फ एक पोर्शन करना है। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। कोई एक पोर्शन करेंगे वो थर्टी क्वेश्चंस का एक पोर्शन होगा। हिंदी भी दिया रहेगा ऑप्शन में, इंग्लिश भी दिया रहेगा, तो सिर्फ एक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि नॉट बोथ, दोनों नहीं करना है, सिर्फ एक। ये बात हो गई हमारे पेपर पैटर्न की। अब एक और इम्पॉर्टेंट बात आती है कि जैसे एलिजिबिलिटी की बात आती है तो एलिजिबिलिटी में आप सभी लोग पता है ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं तो टेन प्लस टू होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट प्लस आपके मार्क्स होने चाहिए किसमें, आपके टेन प्लस टू में, चाहे आप किसी भी बोर्ड से बिलोंग करती हैं। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट यहाँ नोट में है कि अगर आप BHU BA honours में इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहते हैं, इकोनॉमिक्स लेना चाहते हैं, तो आपका हाई स्कूल में मैथमेटिक्स होना चाहिए। इट मीन्स कि जो इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहते हैं वो साइंस बैकग्राउंड से होंगे तभी मिलती है। एक छोटा सा ये क्वेरी है आप लोगों की रहती है जो आप एडमिशन के बाद आप लोगों को याद आता है। फाइनल एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि क्या एज क्राइटेरिया क्या है, तो आप लोगों का एज क्राइटेरिया जो होगा वो आपकी एज फर्स्ट जुलाई से देखी जाएगी, फर्स्ट जुलाई 2021 से, कि आप 22 साल से ओवर ना हो, मतलब 22 साल से ज़्यादा की एज के लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे अगर आप S C, S T, O B C, P H ऐसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे एज रिलैक्सेशन की भी चीज़ें दी गई हैं। आई होप मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आप लोगों को समझ में आई होगी। अगर आप लोग इसको डिटेल में पोर्शन की बात करें तो जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि अगर जी के जी एस की बात आ जाती है तो यहाँ पे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन हमेशा रहते हैं, इवन जी एस बायोलॉजी से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उस पर आप लोग फोकस कर लीजिएगा। मैथ्स में कुछ टेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, वो स्टार्ट होता है L C M H C F से लेकर टाइम एंड डिस्टेंस, ये सारे क्वेश्चन आते हैं। फिर उसके बाद एस आई भी आता है, सिंपल इंटरेस्ट, ऐसे क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और यहाँ पे आपको क्यूब, क्यूब रूट से भी क्वेश्चंस मिल जाते हैं। रीजनिंग आप लोग जानते ही हैं, और लैंग्वेज में आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है ग्रामर में क्या पूछा जाता है, चाहे अगर हिंदी से हो, इंग्लिश से हो, वह चीज़ें सेम होती है। अगर हिंदी से हैं तो संधि विच्छेद भी आएगा, उसके बाद समास आएगा, उसके बाद ढेर सारा जो पोर्शन उसमें होता है, अलंकार हो गया, उसके बाद प्रत्यय हो गया, उपसर्ग हो गया, ये सारी चीज़ें, उसमें विलोम शब्द भी आते हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो ये रही ओवरऑल बात B H entrance syllabus conducted by N T A, जो एन टी ए कंडक्ट करा रहा है इस बार एग्जाम, उसका क्या सिलेबस था उस पर हमने डिस्कस किया। और भी आपकी कोई क्वेरीज हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, उसका रिप्लाई हमारी टीम करेगी आपको। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.